नमस्ते जी, कैसे हैं आप? पवित्र वचन यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं हूं कात्यायनी। दोस्तों, त्रयोदशी प्रदोष व्रत की आपको बहुत सारी शुभकामनाएं। जब प्रदोष व्रत बुधवार को आता है तो इसे सौम्यवारा प्रदोष व्रत कहा जाता है। प्रदोष व्रत भगवान शिव जी को प्रसन्न करने के लिए रखा जाता है और भगवान शिव जी तो है भोलेनाथ। उनके जो भी भक्त सच्चे मन से यह व्रत रखता है, उनके सभी मनोकामनाएं वे पूर्ण करते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में हम सौम्यवारा प्रदोष व्रत का महत्व और कथा सुनेंगे। दोस्तों, अलग-अलग वारों में पड़ने वाले प्रदोष व्रत का अलग-अलग महत्व होता है। बुध प्रदोष व्रत रखने से सुहागन नारियों का सुहाग सदा अटल रहता है। सूत जी कहते हैं कि त्रयोदशी व्रत रखने वालों को सौ गौदान का फल प्राप्त होता है। जो स्त्री पुरुष जिस कामना को लेकर इस व्रत को करते हैं, उनकी सभी कामनाएं कैलाशपति शंकर जी पूरी करते हैं। व्रती को चाहिए कि शाम को दोबारा स्नान कर स्वच्छ श्वेत रंग के वस्त्र धारण कर ले। पूजा स्थल अथवा पूजा गृह को शुद्ध कर ले। यदि व्रती चाहे तो शिव मंदिर में भी जाकर यह पूजा कर सकते हैं। पांच रंगों से रंगोली बनानी चाहिए और मंडप तैयार करना चाहिए। भगवान शिव जी की पूजा में पांच संख्या का बड़ा महत्व है। उनका पंचाक्षरी मंत्र यानी पांच अक्षरों का मंत्र ओम नमः शिवाय, और इसी तरह पांच की संख्या भगवान शिव जी के पूजन में बड़ा महत्व रखता है। पूजन की सभी सामग्री एकत्रित कर लें। पूजा सामग्री में आपको चाहिए जल से भरा हुआ कलश, सफ़ेद पुष्प या सफ़ेद पुष्पों की माला, खास करके आंकड़े का फूल, सफ़ेद मिठाइयाँ, सफ़ेद चंदन, कपूर, हाँ, और बेलपत्र, धतूरा, भांग, धूप बत्ती, घी का दीपक, हवन सामग्री में आम की लकड़ी। प्रदोष व्रत की पूजा में आपको कलश या फिर लोटे में शुद्ध जल भरकर कुश के आसन पर बैठकर भगवान शिव जी की पूजा विधि विधान से करना चाहिए। ओम नमः शिवाय कहते हुए भगवान शिव जी को जल अर्पित करें। इसके बाद दोनों हाथ जोड़कर भगवान शिव जी का ध्यान करें। ध्यान का स्वरूप करोड़ों चंद्रमा के समान कांतिवान त्रिनेत्रधारी, मस्तक पर चंद्रमा का आभूषण धारण करने वाले पिंगल वर्ण के जटाजूटधारी, नीले कंठ तथा अनेक रुद्राक्ष मालाओं से सुशोभित, वरदहस्त, त्रिशूलधारी, नागों के कुंडल पहने, व्याघ्र चर्म धारण किए हुए, रत्न जड़ित सिंहासन पर विराजमान भगवान शिवजी हमारे सारे कष्टों को दूर कर सुख समृद्धि प्रदान करो। ध्यान के बाद बुध त्रयोदशी प्रदोष व्रत की कथा सुने अथवा सुनाए। कथा समाप्ति के बाद हवन सामग्री मिलाकर 11 या 21 या 108 बार ओम ह्रीं क्लीं नमः शिवाय स्वाहा मंत्र से आहुति दे। उसके बाद शिव जी की आरती करें, उपस्थित जनों को आरती दे, सभी को प्रसाद वितरित करें। उसके बाद भोजन करें। भोजन में केवल मीठी सामग्रियों का उपयोग करें। आइए अब बुध प्रदोष व्रत कथा सुनने का समय आया है। एक पुरुष का नया नया विवाह हुआ। विवाह के दो दिनों बाद उसकी पत्नी मायके चली गई। कुछ दिनों के बाद वह पुरुष पत्नी को लेने उसके यहाँ गया। बुधवार जो जब वह पत्नी के साथ लौटने लगा तो ससुराल पक्ष ने उसे रोकने का प्रयत्न किया कि विदाई के लिए बुधवार शुभ नहीं होता, लेकिन वह नहीं माना और पत्नी के साथ चल पड़ा। नगर के बाहर पहुंचने पर पत्नी को प्यास लगी। पुरुष लोटा लेकर पानी की तलाश में चल पड़ा। पत्नी एक पेड़ के नीचे बैठ गई। थोड़ी देर बाद पुरुष पानी लेकर वापस लौटा। उसने देखा कि उसकी पत्नी किसी के साथ हंस हंस कर बातें कर रही है और उसके लोटे से पानी पी रही है। उसको क्रोध आ गया। वह निकट पहुंचा तो उसके आश्चर्य का कोई ठिकाना ना रहा। उस आदमी की सूरत उसी की भांति थी। पत्नी भी सोच में पड़ गई। दोनों पुरुष झगड़ने लगे। भीड़ इकट्ठी हो गई। सिपाही आ गए। हम शक्ल आदमियों को देख वे भी आश्चर्य में पड़ गए। उन्होंने स्त्री से पूछा, उसका पति कौन है? वह किंकर्तव्य विमूढ़ हो गई। तब वह पुरुष शंकर भगवान से प्रार्थना करने लगा, हे भगवान, हमारी रक्षा करें। मुझसे बड़ी भूल हुई कि मैंने सास ससुर की बात नहीं मानी और बुधवार को पत्नी को विदा करा लिया। मैं भविष्य में ऐसा कदापि नहीं करूँगा। जैसे ही उसकी प्रार्थना पूरी हुई, दूसरा पुरुष अंतर्ध्यान हो गया। पति पत्नी सकुशल अपने घर पहुंच गए। उस दिन के बाद से पति पत्नी नियम पूर्वक बुध त्रयोदशी प्रदोष व्रत रखने लगे।
दोस्तों, थी ना बड़ी अच्छी कथा। चलिए अब बुध प्रदोष व्रत का उद्यापन विधि जानते हैं। स्कंद पुराण के अनुसार व्रती को कम से कम 11 अथवा 26 बार त्रयोदशी व्रत के बाद ही उद्यापन करना चाहिए। उद्यापन के एक दिन पहले यानी कि द्वादशी तिथि को भगवान श्री गणेश जी का विधिवत पूजन करना चाहिए तथा पूरी रात शिव पार्वती और श्री गणेश जी के भजनों के साथ जागरण करना चाहिए। उद्यापन के दिन यानी कि त्रयोदशी के दिन प्रातःकाल उठकर नित्य कर्मों से निवृत्त होकर स्वच्छ वस्त्र धारण करना चाहिए। पूजा गृह को शुद्ध कर लेना चाहिए। पूजा स्थल पर रंगीन वस्त्रों से और रंगोली से मंडप सजाना चाहिए। मंडप में एक चौकी अथवा पटरे पर भगवान शिव और माता पार्वती की प्रतिमा या फिर तस्वीर स्थापित करनी चाहिए। अब शिव पार्वती की विधि विधान से पूजा करनी चाहिए, भोग लगाना चाहिए और बुध त्रयोदशी प्रदोष व्रत की कथा सुननी चाहिए। फिर समय आता है हवन का। हवन के लिए सवा किलो आम की लकड़ी को हवन कुंड में सजाएं। हवन के लिए गाय के दूध में खीर बनाएं। हवन कुंड का पूजन करें। दोनों हाथ जोड़कर हवन कुंड को प्रणाम करें। अब अग्नि प्रज्वलित करें। तदनंतर शिव पार्वती के उद्देश्य से खीर से ओम उमा सहित शिवाय नमः इस मंत्र का उच्चारण करते हुए 108 बार आहुति दें। हवन पूर्ण होने के पश्चात शिव जी की आरती करें। ब्राह्मणों को सामर्थ्य अनुसार दान दे एवं भोजन कराएं। आप अपने इच्छा अनुसार एक या दो या पांच ब्राह्मणों को भोजन एवं दान करा सकते हैं। यदि भोजन कराना संभव ना हो तो किसी मंदिर में यथाशक्ति दान करें। इसके बाद बंधु बांधवों सहित प्रसाद ग्रहण करें और भोजन करें। इस प्रकार उद्यापन करने से व्रती पुत्र पौत्रादि से युक्त होता है तथा आरोग्य लाभ होता है। इसके अतिरिक्त वह अपने शत्रुओं पर विजय प्राप्त करता है एवं संपूर्ण पापों से मुक्त होकर शिवधाम को पाता है। दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। आशा है आपको यह वीडियो अच्छी लगी। इस तरह के और वीडियोस पाने के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। हमारे चैनल पवित्र वचन को सब्सक्राइब कर लें। अभी मुझे इजाज़त दीजिए दोस्तों, हम फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। स्वस्ति।